अगर आप की जॉब कर रहे हैं तो आपने एम्ब्लॉयर से ले सकते हैं इसके लावा अगर आप स्टूडेंट हैं अपने बैचलर के पॉफेसर से ले सकते हैं अपने बैचलर के पॉफेसर से ले सकते हैं अपने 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 पॉफेसर से ले सकते हैं what documents we have required for studying in Germany or while applying for application in Germany और basically motive जो viewers मेरे चैनल पर नियू हैं उनके लिए ये के प्लिस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मेरे नए आनी वाली वीडियो आपको टाइम ली मिल सके और एक टाइम तो टाइम आप पॉजिटिव इंफॉमेशन गें कर सकें चले वीडियो का स्टार्ट करते हैं सबसे पहले जो important चीज़ जो required है आपके लिए वह है passport अगर आपका passport अभी तक त्यार नहीं है और आप summer के लिए apply करना चाहर है तो 2023 और winter के लिए तो सबसे पहले आप अपना passport ready करें और उन लोगों के लिए अगर जिनका passport आने वाले एक से डेट साल में expire होने वाला है I would say और I would recommend कि अपना passport renew कर वाले मिनवाइल आप अपने इसी passport के साथ अपनी application generate कर सकते हैं और वीजा apply भी कर सकते हैं बट तब तक आप एक new passport त्यार करके रखें सबसे पहले आपने passport ready करना है उसके बाद जो आपके documents ready करने में for most important चीज़ हैं वो हैं आपके educational documents educational documents आपके school degrees जो आपकी like matriculation है वो required है matriculation की matric की सनत, matric certificate, matric की transcript इसके अलावा जो mark sheet होती है इसके अलावा आपकी intermediate की सनत, intermediate की mark sheet ये चार चीज़ें इसके अलावा अगर आपने bachelor कर लिया है तो bachelor के लिए आपका bachelor certificate, bachelor degree और आपकी bachelor की transcript और अगर आपकी university ने provision letter दिया हुआ है तो आप provision letter भी attach कर सकते हैं साथ में meanwhile इसकी कोई इतनी खास requirement नहीं है और अगर आपने master कर लिया है तो master की degree और master की transcript और अगर आप second master pursue करने जा रहे हैं जर्मनी में तो आपने first master की documents आपने अपने पास त्यार करके रखने है ये documents आपने education background तमाम त्यार कर लिया इसके अलावा जो next step है वो है आपका IELTS का certificate और आपकी cv IELTS अगर आपने test दे दिया है तो IELTS का certificate आपने attach करना है साथ में documents जो भी आप त्यार कर रहे हैं इसके इलावा अगर आपने university से English proficiency letter निकल वा लिया है तो आप English proficiency letter भी अपने पास त्यार करके रख सकते है अगेन जो आपकी cv है वो basically euro pass पोने चाहिए euro pass पे basically आपने जाके मैं link description में add कर दूँगा अपने simple अपना basic data देना है उसको और वो एक cv एक format पे बना के आपको दे देगा तो आपको जादा कुछ problem huddle नहीं create होंगी आपके लिए तो जो भी smooth होगा अपने data simply अपने put करना है तो साथ साथ आपकी cv त्यार होके आ जाएगी इ letter of recommendation basically अगर आप की job कर रहे हैं तो अपने employer से ले सकते हैं इसके लावा अगर आप student हैं अपने bachelor के professor से ले सकते हैं assistant professor से ले सकते हैं और इसके लावा अगर आप master के student हैं तो भी आप अपने professor से ले सकते हैं इसके लावा आपने letter of motivation त्यार करना है letter of motivation basically आपने खुछ से write करना और हर university के लिए different- different letter of motivation रहेगा ऐसा नहीं लिखना अपने कि आपने same letter of motivation लिख दिया और हर university को आप apply कर रहे हो और letter of motivation में जब आप जो भी अपने study की relate अपने technical activities से relate अपने interest से relate जिस course में apply कर रहे हैं उस course से जो भी आपका interest है और जो भी courses आपने उस course से relate पढ़ हैं अपने bachelor के अंदर या master के अंदर उनको relate करके आपने show करना है तो हर university के लिए different different alarm रहेगा I mean letter of motivation इसके अलावा अगर आपकी कुछ extra documents हैं extra documents में like आपकी extra curricular activities हैं इसके अलावा आपकी like कुछ sports में certificates हैं आपके इसके अलावा कुछ courses किये हैं like कुछ PC से courses कर लेते हैं या इसके अलावा university से कुछ double CEE की courses कर लेते हैं इसके लावा इस दो भी post की जो certifications होती हैं वो कुछ कर लेते हैं या आपकी कुछ भी किसी तरह की achievements हैं तो वो आप अपनी attach कर सकते हैं तो यह तमाम documents आपने एक set बना लेना है इनकी photocopies भी कर लेनी हैं आपने ताके जहां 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 जो documents required हैं हमने वहां भेजने हैं इसके अलावा documentation की attestation और notarization जरूरी है मैं आने वाली किसी new video के अंदर इस तमाम discuss करूँगा चीज़े हैं कि कौन-कौन से documents की notarization करवानी है और कौन-कौन से documents की HECC से attestation करवानी है या IBC से attestation करवानी है आपको इतनी ज़्यादा documents की notarization नहीं करवानी सिर्फ बहुत ही basic documents है जो मैं आने वाली वीडियो में discuss करूँगा तो तब तक की लिए मुझे ज़्यादा देजिए इन्शाला मिलते हैं नहीं किसी वीडियो में अलाँ आफिस